Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आ चुकी 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के कंप्लीट नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी आने वाली 27 नवंबर 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ऑनलाइन तरीके से इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, आवेदन करना बहुत ही इजी है और एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करें तो आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो, आप किसी भी स्टेट से आते हो, आपको नाम मात्र की एप्लीकेशन फ़ीस यानी पच्चीस रुपये पे करना होगा। पच्चीस रुपये की एप्लीकेशन फ़ी पे करके आप लोग इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इस वीडियो में आगे आपको इन वैकेंसीज़ के बारे में A to Z complete information मिलने वाली है। इसके लिए आपको वीडियो को आखिरी तक देखना होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Health Department यानी स्वास्थ्य विभाग की तरफ से इस बार बम्पर भर्तियां हैं, जहां पर आप सभी के लिए पाँच हज़ार दो सौ बहत्तर पदों पर नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। आप सभी को हेल्थ वर्कर के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन मिलेंगे, जहां पर अगर आप लोग दसवीं बारहवीं पास हैं तो आप सभी आवेदन करने के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे। अगर आपकी उम्र कम से कम अठारह और अधिक से अधिक फोर्टी यानी चालीस वर्ष तक की है तो आप सभी आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी जानकारी है, इन्फॉर्मेशन है, वो आपको आगे ऑफिशियल वेबसाइट और नोटिफिकेशन के माध्यम से दी जाएगी। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया, आप लोग क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। सबसे पहला काम करेंगे, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है और बैकअप के लिए आपको व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज़रूर से ज्वाइन करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ministry of health and family welfare स्वास्थ्य विभाग की तरफ से रिक्वायरमेंट है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए Nokari Khabar डॉट कॉम पर जा सकते हैं, जहाँ से आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसके साथ ही आप सरकारी जॉब डॉट नेट पर भी आ सकते हैं। आपके लिए एक नई वेबसाइट बनाई गई है, आप इसको गूगल पे टाइप करें, आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो आवेदन 28 अक्टूबर 2024 से ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं, जिसकी आखिरी डेट 27 नवंबर 2024 की है। आपको दिए गए समय में आवेदन जरूर से फिल कर देने हैं। उसके बाद है आपकी एप्लीकेशन फ़ी। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था, आप किसी भी कैटेगरी कम्युनिटी से आते हैं, आप किसी भी जेंडर से आते हैं, आप किसी भी स्टेट से आते हैं, आपको नाम मात्र की एप्लीकेशन फ़ी यानी पच्चीस रुपये पे करना होगा। पच्चीस रुपये पे करके आप लोग इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद बात करते हैं आपकी उम्र के बारे में। आपकी उम्र कम से कम अठारह साल आपने कंप्लीट कर ली हो और अधिक से अधिक फोर्टी यानी चालीस वर्ष तक के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे।
इसके बाद है vacancy डिटेल। Vacancy डिटेल के अंदर बात करें टोटल नंबर ऑफ vacancy के बारे में तो पाँच हज़ार दो सौ बहत्तर पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको पोस्ट नेम भी देखने को मिल रही है, जहाँ पे आपकी पोस्ट हेल्थ वर्कर की होने वाली है। इसके अलावा आपको हिंदी में क्या कहते हैं हेल्थ वर्कर को आगे नोटिफिकेशन के माध्यम से बताएंगे, कंफ्यूज आपको नहीं होना है। पोस्ट नेम आपको अभी ध्यान रखना है क्योंकि आगे जो नोटिफिकेशन मिलेगा वो पूरी तरीके से हिंदी लैंग्वेज में होने वाला है। इसके बाद एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें, टेन ट्वेल्थ के साथ अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप सभी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। Who can apply तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है टुडे टॉप जॉब लिस्ट, यानी आज की नई नौकरियों की जानकारी। क्लिक here की बटन पे क्लिक करके आप लोग जानकारी को देख सकते हैं और जिस किसी भी जॉब के लिए एलिजिबल हैं आवेदन भी कर सकते हैं। Then इसके बाद हम बात करते हैं सैलरी के बारे में, तो सैलरी आप लोग यहां पर देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर लगभग उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक की salary according to notification health health जो है तो वर्कर के पदों पर आपको मिलने वाली है। इसके बाद है आपका सिलेक्शन प्रोसेस, जहां पे आपको online एग्ज़ाम देना होगा। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। Then बात करते हैं कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है आवेदन करने को लेकर, तो आप लोग इसको भी देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें यूज़फुल इंपॉर्टेंट लिंक्स के बारे में, तो यहाँ पे आपको सभी ज़रूरी लिंक्स मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको अप्लाई का लिंक मिल जाता है, नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाता है, साथ ही साथ ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह का लिंक भी आपको देखने को मिलेगा। अभी के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो इसके प्रोसेस आपको आगे बताएंगे। हम पहले बात करते हैं यहाँ पर कि आपको नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड नोटिफिकेशन के सामने क्लिक here की बटन मिलती है, आपको इस क्लिक here की बटन पे एक बार क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करते हैं तो आपके पास एक पीडीएफ ओपन होके आता है। ड्राइव के माध्यम से आप इसको ओपन कर सकते हैं। अभी जैसे ही आपने इसको ओपन किया तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं विज्ञापन संख्या ग्यारह और यहाँ पे परीक्षा 2024 है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, हेल्थ वर्कर इसको इंग्लिश में बोला जाएगा। जो आपका नोटिफिकेशन पब्लिक हुआ है चौदह दस को हुआ है और ऑनलाइन जो आवेदन है वो अट्ठाईस अक्टूबर 2024 से लेकर ऑनलाइन आवेदन करने की जो आखिरी डेट है वो सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस यानी सत्ताईस नवंबर की है। और संशोधन करने की और एप्लीकेशन फ़ीस जमा करने की आखिरी डेट है चार दिसंबर 2024 की। अब यहाँ से हम नीचे आ जाते हैं ताकि हम आपको जानकारी दिखा सकें। यहाँ पे देख सकते हैं स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी चार हज़ार आठ सौ बानवे और सामान्य चयन में तीन सौ अस्सी पद हैं। कुल यहाँ पे आपको पाँच हज़ार दो सौ बहत्तर पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। अब यहाँ से हम नीचे आते हैं तो आपको पहले तो आवेदन प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई है, कैसे क्या आपको करना होगा।
इसके बाद हम और नीचे आते हैं जहाँ पे आपको वैकेंसियों की डिटेल, एप्लीकेशन फ़ी और अदर जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको दिखाते हैं। तो आप स्क्रॉल कर लीजिएगा, तेईस पेजों का पीडीएफ है, इसके अंदर आपको इस वैकेंसी की A to Z complete information मिलती है। सबसे पहला जो पार्ट है वो आपका आवेदन शुल्क का है। तो इसको आप लोग देख सकते हैं कि आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हों, आपको यहाँ पर केवल पच्चीस रुपये की एप्लीकेशन फ़ी देनी होगी। इसके अंदर आवेदन शुल्क है, online प्रक्रिया शुल्क है, आवेदन शुल्क जीरो है, online प्रक्रिया शुल्क पच्चीस रुपये है, ये आपको पे करना होगा। केवल और केवल पच्चीस रुपये नाम मात्र के एप्लीकेशन फ़ी के साथ में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अंदर सभी कैटेगरी है, अनारक्षित है, अन्य पिछड़ा वर्ग है, अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, यानी जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी सभी कैटेगरी यहाँ पे शामिल हैं। Then यहाँ पे अब हम बात करते हैं वैकेंसियों के बारे में, ताकि आपको ये पता लग सके कि कौन सी कैटेगरी के अंदर कितनी वैकेंसी है। तो सारणी एक के अंदर आ जाएंगे, जहाँ पे विभाग का नेम, पद का नेम, वेतन और सभी कैटेगरी और यहाँ पे कुल पद यहाँ पे दिए गए हैं। तो अगर देखेंगे परिवार कल्याण के यहाँ पे जो डिपार्टमेंट है इसके अंदर स्वास्थ्य कार्यकर्ता, ठीक है, इसके बाद वेतन इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का है। और यहाँ पे अगर टोटल वैकेंसियों के बारे में बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ बहत्तर पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रहे हैं। और इसके बाद यहाँ से और नीचे आ जाते हैं तो कुछ पद यहाँ पे भी रखे गए हैं, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको और भी कई सारी जानकारी दी गई है, जैसे कि कौन से कैटेगरी के अंदर कितना एज में रिलैक्सेशन है, कौन से कैटेगरी को जो है तो एग्जामिनेशन फ़ी पे करना पड़ेगा, कौन सी कैटेगरी को नहीं पे करना पड़ेगा, चयन का आधार क्या होगा, लिखित परीक्षा होनी है, मैंने पहले ही आपको बता दिया था। लिखित परीक्षा का यहाँ पे जो है तो Syllabus क्या होगा, क्या होगा यहाँ पे आपका एग्जाम पैटर्न, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। इसको देखने के लिए आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना होगा। बाई चांस अगर आप लोग इंटरेस्टेड और एलिजिबल होते हैं तो आपको आवेदन करना होगा। और आवेदन कैसे करेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे Nokari Khabar डॉट कॉम पर, यहाँ पे अप्लाई का लिंक मिलता है, सामने क्लिक करके एक बटन मिलती है, आपको इस क्लिक करके बटन पे क्लिक कर देना है। आपका जो आवेदन है आप यहाँ से कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।